नमस्कार, पेशेंट फीडबैक में आज हम और बात करेंगे एक ऐसे व्यक्ति के साथ जिन्होंने पूरे 45 दिन दिए आयुर्वेद को पंचकर्म करने के लिए। तो वो आए हैं नेपाल से, तो चलिए उनसे मिलते हैं, उनका क्या एक्सपीरियंस रहा 45 दिन आयुर्वेद के साथ ट्रीटमेंट कराने पर। तो हमारे साथ हैं नरेश जी। नमस्ते नरेश जी।
जी नमस्ते सर।
नरेश जी, आप बताइए आपका पूरा नाम क्या है?
मेरा नरेश छेत्री।
आप कहाँ से हैं?
जी मैं नेपाल से हूँ, काठमाडौँ से।
नेपाल में कहाँ से? काठमांडू से ना। किस समस्या के लिए आप मुंबई आए थे इलाज के लिए? तो किस समस्या के लिए आप मुंबई आए थे? क्या क्या तकलीफ हो रही थी?
पेट में बहुत गड़बड़ था, पेट बहुत तकलीफ में था।
क्या तकलीफ होता था?
पेट में जलन और नाभि के इधर दर्द, उससे नीचे भी दर्द, उससे चलते चलते पूरा जोड़ों में दर्द, मैं चल नहीं पा रहा था।
हेलो। कब होता था वो दर्द?
मेरे को दर्द तो हमेशा रहता था, हमेशा दर्द रहता था। साल में पंद्रह साल से मैं इलाज कर रहा हूँ, बहुत जगह गया, सब लोग सब कुछ किया, उलोस्कोपी, कोलोनस्कोपी और एक्सरे, तो ये तो कितना हो गया वो बता नहीं पा रहा हूँ, वो बहुत हो गया।
क्या क्या इलाज किया था आपने?
तो वो लोग बस दवा दे देते हैं, थोड़ा टाइम तो आराम रहता है एक महीने का। जब मेरा ये खाना हजम नहीं होता है, मैं बोलता हूँ डॉक्टर को, फिर खाना भी मेरा हजम नहीं हो रहा है, मेरा वेट एकदम लॉस हो रहा है। मैं कितना सेवेंटी फोर के जी था, अभी मैं इधर आया तो फोर्टी सेवन इतना था। तो वो भी सब बताया मैं डॉक्टर को, वो लोग देते थे दवा, ऐसा नहीं है एक महीना का देते। उस टाइम तो मेरे को थोड़ा अच्छा लगता था। उसके बाद फिर जब आ, रात में एक खाओ, सुबह में एक खाओ, वो टैबलेट खाओ, फिर वैसे ही हो जाता था, जैसा पहला का है वैसे। ऐसा करते करते मैं पंद्रह साल निकाला। पंद्रह साल के बाद तो अभी मेरा दो तीन साल से तो क्या तकलीफ है, मेरे को खाना हजम नहीं हो रहा है, मैं कुछ खा ही नहीं पा रहा हूँ, तो पेट एकदम जलन सी हो रहा है, दर्द हो रहा है नीचे, फिर ये मैं पूरा जांग जितना जोर नहीं है उसमें दर्द है, फिर मैं चल नहीं पा रहा हूँ। तो फिर मैं बहुत परेशान में था। फिर मैं कहाँ जाऊँ कहाँ जाऊँ इलाज के लिए, मैं सब जगह गया लेकिन कहीं मेरे को अच्छा नहीं मिला ट्रीटमेंट। वो दवा देते थे लेकिन महीना दो महीने ठीक रहता था, जब वो दवा थोड़ा कम हो जाएगा, वो लोग थोड़ा कम कर देंगे तो फिर वैसे ही जो चीज़ पकड़ना था वो नहीं पकड़ पा रहे थे। जब इधर आया तो मेरे को अच्छा लगा, सर से मिला मैं, तो मेरे को सर ने ऐसा नहीं बताया कि आप ऐसा करो ऐसा करो, नहीं बताया। पहला पहला तो मेरे को ये बताया आप पंद्रह दिन का दवा ले लो, उसके बाद आ, देखेंगे। फिर मैं पंद्रह दिन का दवा लेके गया, मैं अंधेरे में एक मेरा दोस्त रहता है उसके पास गया, तो मेरे को सात दिन में बहुत अच्छा लगा। मेरा पूरा हाँ हाँ सात दिन में मेरा खाना थोड़ा भूख लगने लगा, भूख ही नहीं लगता था मेरे को, इतना वो तकलीफ।
आपको जो दवा दी थी तो सात दिन में अच्छा लगा। तो पंद्रह साल से सबसे बड़ी तकलीफ क्या थी आपकी? भूख ना लगना?
भूख नहीं लगना, पेट में हमेशा दर्द रहना, पेट में जलन रहना। उसके बाद फिर अभी धीरे धीरे क्या हो गया, जोड़ने में दर्द, जोड़ों में दर्द, पूरा सब जगह, इधर से सब जगह में दर्द चालू हो।
वो दर्द ज़्यादा कब होता था, खाने के बाद या खाली पेट?
आ, मेरा दर्द हमेशा रहता था, हमेशा रहता था।
हमेशा। और कोई चीज़ थी जिसको खाने से तकलीफ ज़्यादा होती थी पेट में या जोड़ों में?
दूध खा नहीं पाता था मैं, आ, मटन चिकन ये नहीं खा पाता था, आ, चिकना चीज़ खाने में घी तेल ये नहीं खा पाता, ये खिचड़ी खाता था मैं, बस खिचड़ी खिचड़ी खा के दिन निकल रहा था मैं।
हम्म। हम्म।
इधर आया हूँ तो अभी मैं इधर इलाज किया, बमन किया, बमन के बाद ही मेरे को बहुत अच्छा होने लगा।
ये शुरू कैसे हुआ था, ये जो इतनी सारी तकलीफ है, खाना हजम ना होना, पेट में दर्द, जोड़ों में दर्द?
शुरू में तो मेरा क्या हुआ था, इधर थोड़ा दर्द रहता था और जलन सा रहता था। मैंने सब इलाज किया तो उधर दवा दिया तो बोला एक महीने का लियो, दो महीने का लियो, पंद्रह दिन का लियो, ऐसा करके मेरा इतना साल निकल गया। मैं बहुत जगह गया, उधर भी काठमांडू में भी बहुत डॉक्टर के पास गया, आयुर्वेदिक भी किया काठमांडू में,
क्या क्या इलाज कराया आपने, एलोपैथी, आयुर्वेद, वो सब?
आयुर्वेदिक सब देखिए मेरा क्या तकलीफ है, मेरे को तो ठीक नहीं हो रहा है। और डॉक्टर लोग बोलते हैं नहीं आपको ऐसा कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, आ, पता नहीं यहाँ पे क्या है, पकड़ लिया सर ने, वो निकाल दिया। अभी तो मैं बहुत ठीक हूँ, मेरा जलन नहीं है, दर्द नहीं है, अभी सब खा रहा हूँ मज़े से, मैं दौड़ रहा हूँ, एकदम इतना खुश हूँ कि अभी तो मैं दौड़ रहा हूँ। मैं चल नहीं पाता था, आगे पैर करता था, जब फिर दूसरा पैर आगे करने जाता था तो दर्द रहता था। वो तो अभी कुछ नहीं है, दर्द नहीं है, जलन नहीं है, अभी तो ऐसा लगता है बीमारी नहीं हूँ मैं, ऐसा हो गया।
आपको ढकार बहुत आती थी।
नहीं अभी तो डकार तो है ही नहीं, डकार तो है ही नहीं। पेट में गुड़ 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 करता था, पूरा गैस इधर ही रहता था। वो भी आ, सर को बताया तो वो दवा से नहीं वो कम हो गया था।
आपको जब हमने वमन बोला करने के लिए, ठीक, कि आपको भूख नहीं लगती थी, तो मैंने बोला कि आपको वमन करेंगे, ठीक।
बमन, हाँ।
तो वमन की जो पाँच दिन आपने घी पिए, वो आपका कैसा एक्सपीरियंस था, क्या क्या हुआ?
हाँ, घी पीने के बाद तो मेरे को बमन में अच्छा मिला, उसके पहला तो थोड़ा
वमन आपको आधा बाल्टी भर के वमन किया था ना, उसमें कितना चिकनापन निकला?
बहुत निकला, कफ इतना निकला कि अब पूछे ही मत, उतना कफ जमा वो कोई सोच भी नहीं सकता था।
और आपको आठ दस बार लोशन मोशन भी हुआ था, चिकना
उधर उधर टॉयलेट में भी बहुत हो गया था वो,
पीला पीला पूरा वो सब है ना,
इतना शरीर में कफ जमा हुआ था, लेकिन ये तो कोई पकड़ नहीं पा रहे थे।
तो वमन करने के बाद कैसे रहा आपका, भूख कैसे रहा?
हाँ, उसके बाद दो दिन शायद थोड़ा कम लगा, उसके बाद तो मेरे को खुल के भूख लगने लगा, मैंने खुल के भी खाना खा लिया, बस चपाती सपाती भाजी सब खाने लग गया।
अभी दूध वूध आप खा पाते हो?
अभी तो मेरा सर्दी जुकाम का थोड़ा प्रॉब्लम है, इसके लिए नहीं खा रहा हूँ, लेकिन वो भी हजम हो जाएगा। ऐसे
वमन के बाद से जो आपने क्या क्या खाया आपने?
सब कुछ खाया, उसी उस टाइम तो दही भी खाया, खीर खाया, वो थाली सेट में जो मिलता है सब खा लिया,
आपकी फैमिली आई थी नेपाल से, उनके साथ क्या क्या खाया आपने?
सब खाया जो होटल में मिलता है ना थाली सेट, उसमें सब खाया, दही खाया, पापड़ खाया, और वो सब खाया, रोटी पूरी और सब खाया।
रोटी पूरी पूरी जो कुछ था, और वो हजम हुआ आपको?
हाँ हजम हो गया, कोई तकलीफ नहीं है, कोई तकलीफ नहीं है। अभी तो अभी भी मैं सब कुछ खा रहा हूँ, ऐसा कोई तकलीफ नहीं है।
ठीक। और वमन के बाद फिर हमने आपको बस्ती प्लान किया, तीन दिन तक के लिए बस्ती बोला, तो वो बस्ती से कैसा एक्सपीरियंस रहा?
हाँ बस ठीक, बस। जो तो मेरा वो जो पेट का गैस है ना, गुड़ गुड़ गुड़, वो निकल गया, वो तो पूरा निकल गया। अभी डकार नहीं है, बस गैस भी बनता है तो गैस निकल जाता है नीचे से ही।
और जोड़ों का दर्द वर्द कैसा है?
बस कुछ नहीं है, जो दर्द तो है ही नहीं अभी। मैं तो ऐसा सोच रहा हूँ कि बीमारी नहीं है मेरा शरीर में।
जब आप मुंबई आए थे तब आने के बाद आपने पांच प्रॉब्लम बोली थी, ठीक।
हाँ जी,
सबसे पहली प्रॉब्लम बोली थी कि नाभि के पास दर्द होना और खाने के बाद मल त्याग हो, मतलब पेट साफ करने जाना है, वो वमन और वीर्य बस्ती करने से कैसे है आप?
हाँ हाँ जाना है। अभी तो मैं सुबह में एक बार जाता हूँ, बस पूरा हो जाता है, कोई तक
उसमें पेट साफ आपका हो जाए। दूसरी तकलीफ आपने बोला था मटन, दूध, पनीर, अंडा ये सब खाने से तकलीफ होती थी, अभी वो वमन वो करने के बाद आप हजम कर पाए?
हाँ आए, हाँ बस दही खा रहा हूँ, दूध खा रहा हूँ, खीर बोलता है ना दूध में पका, हाँ वो, वो भी खा रहा हूँ, सब आ जाऊँ, वो कोई तकलीफ नहीं है।
हाँ, दूध का खीर। फिर आपने बोला था सभी जॉइंट्स में दर्द होता था और ठंडी आपको बहुत लगता था,
बहुत लगता था हाँ, ठंड ठंड नहीं, अभी तो दर्द तो अभी है ही नहीं, कहीं भी दर्द
दर्द आपको कहीं नहीं, अब आप सीढ़ी चढ़ उतर पाते,
पूरा। अभी दौड़ता हूँ मैं तो, बोलेगा तो चल नहीं पाता था, अभी बोले मेरे को तो ऐसा लगेगा अब मैं कितना फिफ्टी सिक्स का हूँ, फिफ्टी एज का सबको ये रनिंग बोलेगा तो ये रनिंग होता है ना, उसमें दौड़ाएगा तो मैं फर्स्ट आ जाऊंगा, ऐसा हो गया हूँ।
ठीक है। और जो ठंडी आपको ज़्यादा लगती थी यहाँ पर आए थे वो,
नहीं अभी कुछ नहीं है, कोई तकलीफ नहीं।
ठीक। और आपको डकार बहुत आती थी, वो कैसा है?
डकार तो अभी आया ही नहीं, अब तो आया ही नहीं, डकार का तो मालूम ही नहीं है। पहला तो इतना आता था, हमेशा इधर से डकार आता था, हमेशा आता था,
और लास्ट तकलीफ आपने बोली थी रात में आपको तकलीफ ज़्यादा बढ़ जाती थी, वो कैसा है?
बढ़ जाती है। हाँ अब वो कुछ नहीं, अभी तो आराम से सो रहा हूँ मैं, छः घंटा तो आराम से नींद आ रहा है, नहीं तो दो दो घंटा में नींद खुलता था।
ठीक। तो ओवरऑल अगर हम बोले इन 45 दिनों में आपने आयुर्वेद की औषधि खाई, ठीक, आपने वमन किया और आपने बस्ती किया, तो ये वमन बस्ती ये करके आपको कैसा एक्सपीरियंस रहा आयुर्वेद का?
दवन किया। मैं तो ये सोच रहा था अभी सब जगह तो गया हूँ, कहीं बचा नहीं है, बस अभी मेरा लास्ट टाइम है, अभी मैं जीऊँगा नहीं। अभी तो सब जगह तो गया, सब जगह देखा, सबका दवा ले लिया, लेकिन कहीं वो नहीं हो रहा है। अब सोच रहा था बस एक बार इधर देख लेता हूँ, उसके बाद तो भगवान के पास जाना है, यही सोच रहा था। अभी तो सोचा अभी तो बहुत अच्छा हूँ, अभी तो ऐसा लग रहा है अभी तो मैं सब कुछ कर पा रहा हूँ, सब करूँगा।
हाँ, ऐसा सोच रहा हूँ अभी तो कोई कोई तकलीफ नहीं है। ऐसा हो गया है कि मैं अभी फिफ्टी सिक्स का हूँ, अभी ऐसे लग रहा है कि मैं अभी फोर्टी का ही हूँ, ऐसा लग रहा है।
आपके फैमिली वाले आए थे, उनका क्या बोलना है?
वो लोग तो बहुत खुश होके गए गए वो लोग, अभी आए नहीं। मेरे बच्चे लोग भी बहुत खुश हैं, वो लोग भी वो बोल रहे हैं नहीं ये तो हम लोगों को भी कराना चाहिए, वो लोग भी शायद नेपाल आएंगे तो करेंगे।
तो ये नरेश जी हैं। नरेश जी को लगभग पंद्रह सालों से पाचन की तकलीफ़ थी, उन्हें भूख नहीं लगती थी और पेट में बहुत दर्द होता था। तो जो चेक करने के बाद मैंने डायग्नोस किया था कि उनको कफ डोमिनेंट समस्या थी, कफ और वात, ये दो चीज़ों की उनको समस्या थी। सात दिन हमने शुरू में दवा दी, सात से पंद्रह दिन हमने दीपन पाचन रोक्षण किया, थोड़ा सा उनका बॉडी में अग्नि को बढ़ाया, फिर उनको घी पिलाया, घी पिला के जो यहाँ के डॉक्टर हैं उनके अंडर में वमन कराया। उनको अच्छा खासा चिकना चिकना कई बार कफ का वमन हुआ।
बहुत निकला कफ तो बहुत निकला कफ, इतना कफ जमा हुआ था कि मैं सोच ही नहीं पा रहा हूँ कहाँ था इतना कफ शरीर में।
और उनको लैट्रिन से भी आठ से दस बार एकदम चिक्कड़ चिक्कड़ पूरा कफ निकला।
हाँ,
जैसे ही वो कफ निकला, पाँच दिन मूंग चावल का उन्होंने पानी पिया था। फिर जो नॉर्मल खाना खा पाए, उनकी भूख अच्छी हो गई। नेपाल से मुंबई में आए थे, हमारे पास कुछ यहाँ होटल वाली कुछ खाने की फैसिलिटी नहीं है, तो उन्होंने सारे खाने बाहर होटल में ही खाए और वो सारा खाना हजम कर पाए। फिर उनको हमने बस्ती प्लान किया, वो रेडी थे, तो तीस दिनों की उनको जो योग काल कर्म बस्ती जो बोलते हैं वो तीस दिन की बस्ती की, और आज और कल में उनका जो है वो फिनिश हुआ। अब वो यहाँ से फिर नेपाल जा रहे हैं। नेक्स्ट ईयर वो फिर से बोल रहे हैं वमन के लिए,
मैं बावन के लिए, उसके लिए, विरेचन के लिए।
वमन और विरेचन के लिए। उनको लीवर में थोड़ा हेमेटोमा आया है, खून की गांठ आई है, तो उसके लिए हम उनको विरेचन प्लान करेंगे। तो ये सारे बेनिफिट अगर आप में से भी किसी को भी मंद अग्नि की समस्या है, परेशान है, तो आपके नज़दीक में जो भी पंचकर्म सेंटर होगा, आपको ज़रूरत नहीं है मुंबई आने की, आपके नज़दीक में जो भी आयुर्वेदिक सेंटर होगा, जो भी आयुर्वेदिक हॉस्पिटल होगा, वहाँ पर जाकर आप पंचकर्म कराते हैं। अग्नि मंद है तो वो डॉक्टर को चेक करने दो, उस हिसाब से अगर वमन, विरेचन या बस्ती क्या सूटेबल रहेगा वो आपको करने दो। पेट की जितनी भी समस्या है आप अच्छा खासा पूरा जड़ से उससे ठीक हो सकते हैं।
सब लोगों को ये जानना चाहिए और ओरिजिनल और डुप्लीकेट ये चीज़ समझ लेने का, हाँ, समझने का, उसके बाद आप इलाज कीजिए बस। डुप्लीकेट भी बहुत है, ओरिजिनल को पहचानिए, उसके बाद इलाज कीजिए। मैं यही इतना ही बोल रहा हूँ बस।
ठीक, तो नरेश जी को आयुर्वेद से बहुत फ़ायदा हुआ।
तो बहुत खुश हूँ, बोलो तो मैं नाचने को <laughs> ऐसा लग रहा है मैं नाचूँ, अभी तो नया ज़िंदगी पा रहा हूँ मैं।
तो उनको आराम है आयुर्वेद से। और आप में से भी जिनको अगर पाचन की समस्या है, वायु की तकलीफ है, तो पंचकर्म करके शोधन करके अगर आप औषधि डाइट फॉलो करते हैं तो जड़ से वो बीमारी ठीक कर सकते हैं। इनकी एक कमाल की बात ये थी कि वो नेपाल से आए हैं, इतनी दूर से मुंबई आए हैं, उन्होंने 45-50 दिन का टाइम दिया। पंचकर्म में जो भी खर्चे आते हैं उनमें उन्होंने कोई इश्यूज़ नहीं बोले, सारे खर्चे उनका डेडिकेशन था, इसलिए रिजल्ट भी इतने ज़्यादा अच्छे और इतने फास्ट आ पाए। तो धन्यवाद नरेश जी, अगली बार किसी और पेशेंट का फीडबैक हम लेकर आएंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।